वेल नेक्स्ट टॉपिक इस अबाउट दी रिप्रोड़क्शन इन फिश अच्छा इससे पहले हमने कॉलेक्टिवली वर्टिब्रेट्स के अंदर यह मुखले स्ट्रेटेजी देखी अब हम वन बाई वन फिश के अंदर एंफिबियन्स के अंदर और बक्या अनिमल्स के अं और यह अच्छा इसे रिप्रण सीर्वली वर्ट्रेटव मुखले स्ट्रेट ना क्यार इस व편 विवल्डी मूंन इसे एं आप।नार आग कै नीक्गेड़ का अंड फिछ एंदर यह खंपिक बक्या और बाल के बहुतर ने अर एकेड़ मैंन अब्हाल सा वनिजार एंन अध के अंदर आम तार पे ये फिश जो रिप्रोडूस नहीं करते हैं तो इस फिशिज दे सीक सच एरियाज विद इस स्टैटिक वाटर तो इन बोनी फिशिज फिशिज इस यूजली एक्सटेनल इग्स कंटेन ओली इनफ योक तो सिस्टेन देवलपिंग फिश इन शॉर्ट ता हैं तो वो 22 तो 24 आर्स में ये कम्प्लीट यंग वन डिवलप हो जाता है फिशिज इसकी हैचिंग तक अच्छा यह जो फिश के एक्स होते हैं दे आर नॉट शेल्ड एक्स दे आर कवर्ड ओवर बाई इस तरह पे जैली और वो जैली वाटर के बसॉब करती है और वो दे और यही है जो कि एग की डिवलपमेंट को प्रोटेक्टिव कवरिंग तोर पे काम करती है तो दो सिबोनी फिश इस फिरलिज़ेशन इस यूशली एक्स्टेरल दा एक्स्टेरल दा एक्सके अंदर इतनी योग होती है योग जो है जो है डाट पींज रिस इस टोर हाउस आ जो जब अ अब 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 अग्सकाद तो जब फिरलिज़ेशन के बाद इनमल ज़ड़ एक्सक तोर जो फिरलाइस सेल है अब दा इनिविश एक्सकरण टिव जो है तो योग की है जो फूड की अन्दर जो फूड है जए योग फूड वार आप।ब अर प्र जैसे जएसे must seek food by the time योग consume हो जाए by the time consume हो जाती है तो फिर ये जो एग है वो hatch कर जाता है और उसमें से एक जैसे sign of interrogation है उसी शकल का एक embryo एक young one it comes out और उस वकत उसके पास योग बहुत थोड़ी रह जाती है और by the time it is consumed completely उसके बाद mouth भी उसका बन जाता है and then it starts taking food from outside और ये outside food जो है that is very micro organisms की form में उसकी food होती है Now although many thousands of eggs are produced and fertilized the few survive and grow to maturity और जैसे हमने पिछले module की अंदर बताया example की तौर पे ये cod fish है जो की तकरीबन 5 million eggs at a time वो ले करती है तो इसमें सारे के सारे सारे के सारे eggs नहीं हैं कि जो डिवेलप हो जाएं इसमें से there is a very little percentage almost 3, 4, 5 percent depending और बहुत सारे eggs जो हैं they are eaten upon by the parents or other fish or other animals as food क्योंकि अगर आप you just imagine कि अगर सारे के सारे fertilize हो जाएं और सारे के सारे development करना शूरू करते हैं तो ये जतने भी seas हैं या oceans हैं जहां पे वो cod fish रहती है वो तो सारे उसकी अंदर तो codicod हो लेकिन ऐसा नहीं होता है there is a checks and balance तो वो any fish जो कि ज्यादा produce करते हैं उनके अंदर उनकी mortality भी बहुत ही ज्यादा होती है और survival partly two, three, four, five maximum आप समझें कि 4% और वो animals which lay very few eggs उनकी protection भी बहुत ज्यादा है तो इस तरह अगर आप you can make a graph of it protection versus the number of eggs तो ये एक बाका था उनके एक आपको linear इसके अंदर relationship मिलेगी और adverse होगी ये relationship now some scum to fungal and bacterial infections क्योंकि ये जो eggs which are laid down और ऐसे वो बिल्कु crystal clear water में तो आप तो आप नहीं होते वहां पे bacteria भी होते हैं लेकिन वो oxygenation होती है वहां पे लेकिन वहां पे most of the eggs या तो वो eaten, they are used as food by the other animals और उनके फंगर अटेक हो जाता है या बैक्टिर अटेक हो इस तरह वो बिल्कु जाहा हो जाते हैं उनकी decomposition हो जाती है नो तो इस्चुर रिप्रडॉक्तिव सक्सेस द फर्डॉलाइज एग डिवलप रैपिर्ली या इसमें ये भी एक strategy ही हुई ना के जो भी survive करता है वो बड़ी तेजी से गरो करता है ताके वो जो अटेक्स को ओवरकम कर सके वो बच सके अनिमल के प्राम मान दी अटेक तो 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 एशूर रिप्रोड़क्टिव सेक्सेस अग डिवेलप रेपरली और यंग अचीव मैशुरिटी विदिन शौर्ट पिरिट विदिन शौर्ट पिरिट तो यह बहुत थी जल्द यह early stages जो हैं उसकी development की they are very quick अगर कोई fish जो है let's say carp है वो fingerlings में आ जाती है तो फिर वो इस काबल हो सकती है वो बहुत quick भी हो जाती है वो अपने आपको survive भी कर लेती है वो food intake भी बहुत जज़ा होती है जिसकी वज़ा से वो इसकी growth it is it quickens तो इस तरह यह this is also one of the strategies and this is all about in a fishes so this is all this is all about